चलिए आज एक बहुत प्यारी सी चीज आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं। बच्चे ने मेरे से पूछा कि सर ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस का पेपर जहां पर ICAI का रिजल्ट 5 से 7% रहता है, जहां पर पास होने के लाले पड़ जाते हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट्स के केस में फेलियर है, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सेकंड ग्रुप के अंदर हर बच्चे को तंग कर देता है। तो क्या हम इस पेपर में भी, जैसे अकाउंट्स में 90 प्लस लाते हैं, 80 प्लस लाते हैं, टैक्सेशन में 90 प्लस लाते हैं, तो क्या हम ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस का ये जो पेपर है क्या इसमें भी 90 प्लस ला सकते हैं? The answer is yes. कैसे ला सकते हैं आज इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, तो लास्ट तक जरूर देखना, बहुत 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 फायदा मिलेगा आपको इससे। देखिए पहली चीज तो यह है कि बच्चे को लगता है कि ऑडिटिंग का जो पेपर है वो एक थ्योरी पेपर है। The answer is no, auditing is not a theory paper. Auditing and assurance का जो पेपर है वो थ्योरी बेस्ड है, जहां पर आपको मल्टीपल कंसेप्ट्स पढ़ाए जाते हैं जिसके बेसिस पे केस स्टडीज पूछी जाती है और आपको उनके जवाब देने हैं। It is more of a analytical skill paper, not a theory paper. Theory paper में तो सिर्फ थ्योरी पूछी जाती है। तो इसीलिए अपने दिल से ये धारणा तो हटा दो कि auditing and assurance theory paper है। सेकंड, ये जो सवाल है ना कि सर 90 प्लस ला सकते हैं नहीं ला सकते, इसका जवाब आपको मिलता है पेपर के पैटर्न से। अगर आप अपने पेपर के फॉर्मेट को, पैटर्न को ध्यान से देखो ना, तो आपको उसके अंदर एक बहुत बड़ा ग्रे एरिया नजर आएगा और वो ग्रे एरिया ऐसा है कि अगर आपने कवर कर लिया तो आप 80 प्लस 90 प्लस आराम से खींच सकते हो। क्या है वो ध्यान से देखो। देखो आपके पेपर में एमसीक्यूज है 30 नंबर के और ट्रू फॉल्स है 14 नंबर के। अब ध्यान से सोचो, अगर ये 44 नंबर की मैं बात करूं, क्या इसमें कोई राइटिंग स्किल चाहिए? नहीं, ये तो बहुत बेसिक है। अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है कंसेप्ट्स की तो भाई ये 44 नंबर आप आराम से खींच जाओगे, करेक्ट। और यहां पे अगर आप 40 से 42 नंबर, 43, इवन 44 के 44 मार्क्स ले आए तो आप सोचो पेपर पास करना मुश्किल है। अरे पास करना क्या, आप 90 प्लस भी ले आओगे आराम से। तो ये वो एरिया है जहां पर आपको ना ठोक बजा के काम करना है। अगर आपने इसको ढंग से कवर कर लिया ना तो 90 प्लस दूर नहीं है, करेक्ट। अब ये होगा कैसे, अब वो सुनो। देखो ये होगा आपके कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग। अगर आप ट्रू फॉल्स एमसीक्यूज देखोगे ना, पिछले 5 अटेम्प्ट्स के उठा के देख लो, सारे आपकी अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है। अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, आपकी रीडिंग स्किल्स अच्छी है, तो आप आराम से उनको क्रैक कर सकते थे। अब ये कैसे आएगा? देखो दोस्त, ये आएगा थोड़ा सा प्रैक्टिस करके। इसके लिए आपको ना ICAI का जो स्टडी मटेरियल है उसे रीड करना पड़ेगा। इधर उधर की चीजें छोड़ के सिर्फ ICAI का जो स्टडी मटेरियल है उसे रीड करो, समझो, उसी में से ही आपका ये 44 मार्क्स पेपर में आता है। इधर उधर कहीं से नहीं आएगा, सिर्फ ICAI से ही आता है। आप जितने एमसीक्यू ट्रू फॉल्स उठा के देखने हैं देख लो, हर एक ICAI के किसी ना किसी पैराग्राफ से बना हुआ है। तो the best thing is ICAI के आप स्टडी मटेरियल को रीड करो, वहीं से मिलेगा।
सेकंड, थोड़ी प्रैक्टिस करो। अब प्रैक्टिस आपको कम से कम 500, 700, 800 एमसीक्यूज की तो एटलीस्ट करनी पड़ेगी, ट्रू फॉल्स की करनी पड़ेगी, तभी आपको इस पर कंफर्ट आएगा। प्लस हमारी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक में ऑलमोस्ट 300 प्लस आपके ट्रू फॉल्स है, इतनी प्रैक्टिस कर लो, this is more than sufficient for your MCQs and true false. Believe me this thing, students का फीडबैक रहा है कि sir because of this book only हम लोग आराम से अपने एमसीक्यूज और ट्रू फॉल्स में 80% प्लस अटेम्प्ट कर सके, करेक्ट। तो एक चीज ICAI को पढ़ लो, दूसरा थोड़ा प्रैक्टिस कर लो, देखो चकाचक मक्खन बन जाएगा। नेक्स्ट जो रिमेनिंग पेपर है, अब रिमेनिंग पेपर ना अगर आप ध्यान दो ना तो आपका केस स्टडी बेस्ड पेपर है। यहां पर आपको 50 नंबर के अराउंड खींचने पड़ेंगे, तभी आप 90 नंबर लेके आ सकते हो। अब केस स्टडी बेस्ड पेपर है तो आप किस तरीके से अपना आंसर लिख रहे हैं वो मैटर करेगा। क्या आपने अप टू द पॉइंट्स लिखा है नहीं लिखा, क्या आपने relevant standard on auditing quote किया है नहीं किया, क्या रेलेवेंट प्रोविजन सेक्शन नंबर वगैरह लिखे है नहीं लिखे, क्या आपने आंसर को प्रॉपरली कंक्लूड कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे। अगर आप ये सारी चीजें कर दोगे तो आपको आराम से केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर मार्क्स मिल जाएंगे। बट इसके लिए जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है वो है दोस्त राइटिंग प्रैक्टिस और रेगुलर रिवीजन। देखो आप सब क्लासेस लेते हो, आप सब पढ़ते हो, आप सब याद करते हो, फिर किस चीज की कमी है? कमी इन्हीं दोनों चीजों की है, राइटिंग प्रैक्टिस और रेगुलर रिवीजन। अगर आपने इन दोनों चीजों को स्ट्रॉन्ग कर लिया तो आप आराम से यहाँ 50 नंबर भी ले आओगे। 50 नंबर यहाँ ले आए, 40 नंबर ऊपर ले आए, 90 नंबर आ जाएंगे, नहीं आएंगे। अब ये करेंगे कैसे, किस तरीके से आप राइटिंग प्रैक्टिस इंप्रूव कर सकते हैं? तो देखिए उसके लिए जो क्वेश्चन बैंक आपको मिलेगा, चाहे हमसे पढ़ रहे हो तो हमारा क्वेश्चन बैंक हो गया विच इज परफेक्ट प्रैक्टिस, कहीं और से पढ़ रहे हो तो वहां के क्वेश्चन बैंक आप रेफर कर लो, जहां पर ICAI के क्वेश्चन मिल जाए, आरटीपी मिल जाए, एमटीपी मिल जाए, उन क्वेश्चंस को पढ़ो, उसमें से कुछ क्वेश्चंस को लिख के कोशिश करो, लिखो, ताकि आपकी राइटिंग स्किल डेवलप हो। जो हमारे ICAI का फीडबैक है वो ये है कि भैया मैक्सिमम टाइम बच्चा फेल होता है, क्यों? क्योंकि उसे लिखना नहीं आता। तो आप अपने लिखने पे काम करो, कहीं से भी पढ़ो, किसी भी क्वेश्चन बैंक को रेफर करो, बट ICAI के क्वेश्चंस होने चाहिए उसके अंदर, उसको पढ़ो और उसके बाद उन क्वेश्चंस को लिखो। प्लस हर चैप्टर लेवल पे टेस्ट दो। ये ऐसी चीजें जो बच्चा नहीं करता और लास्ट में आके स्ट्रगल करता है। भाई जब तक चैप्टर वाइज टेस्ट नहीं दोगे, लिखना नहीं आएगा, पेपर में कैसे जाके लिखोगे? सीधे पेपर में क्यों प्रैक्टिस करना चाहते हो, पहले प्रैक्टिस करके जाओ ना दोस्त। फुल सिलेबस के मॉक टेस्ट दो। इवन ICAI भी दो एमटीपी रिलीज करता है ताकि आप फुल सिलेबस के मॉक टेस्ट दो, दो जाके टेस्ट। प्लस टेस्ट का मतलब ये नहीं है कि जो पुराने ICAI के क्वेश्चन है जो आपने पढ़े हुए हैं उनका टेस्ट देना है। टेस्ट देना है आपको नई केस स्टडीज का, जो आपने कभी पढ़ी नहीं है, जो क्वेश्चन बैंक्स में कभी पूछी नहीं है, ताकि आप वहां पे अपने स्किल्स को अप्लाई कर सको और टेस्ट प्रॉपरली दे सको और थोड़ा सा राइटिंग स्किल्स भी डेवलप हो जाए, क्वेश्चन पढ़ने की स्किल्स भी डेवलप हो जाए, तभी तो आप पेपर ढंग से कर पाओगे। तो आपको अपनी राइटिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छी करनी है, चैप्टर वाइज टेस्ट देना है, फुल सिलेबस टेस्ट देना है, प्लस नई केस स्टडीज का टेस्ट देना है, करेक्ट। हम लोग ये सारी चीजें ऑफर करते हैं, आप चाहो तो हमारे टेस्ट जाके देख सकते हैं, बच्चों के फीडबैक्स ले सकते हो।
इसके अलावा रेगुलरली रिवाइज करो। रिवीजन का मतलब ये नहीं कि जब पेपर आएगा तभी रिवाइज करो, हर हफ्ते में, हर दस दिन में, हर पंद्रह दिन में एक बार रिवीजन करो जितना भी आपने पढ़ लिया, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं थोड़े से कंसेप्ट ज्यादा है, थ्योरी ज्यादा है, तो रिटेन करना मुश्किल रहता है, बच्चा भूल जाता है। तो इसीलिए आपको रेगुलरली रिवाइज करना पड़ेगा। अगर आप इतना करेंगे ना, believe me this thing, trust me this thing, नब्बे मार्क्स आप आराम से स्कोर कर लोगे। बस यही है सीक्रेट नब्बे नंबर लाने का। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप इन चीजों को फॉलो करेंगे और अपने स्कोर्स को बढ़ाएंगे। अपने दोस्तों के साथ भी इन्हें शेयर कर लेना ताकि उन्हें भी ऑडिटिंग के अंदर कहीं भी कष्ट ना आए। ठीक है, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।